Hello everyone, my name is Prashant and welcome to the career smart learners. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर 3 ठीक है? तो यहाँ पे क्या गिवन है? If the point three comma four lies on the graph of the equation three y equal to a x plus seven then find the value of a ठीक है? यहाँ पे आपको क्या गिवन है? ये पॉइंट है इस ग्राफ के ऊपर लाई कर रहा है, ठीक है? तो ये कब पॉसिबल है? जब ये इसका सॉल्यूशन होगा। ठीक है? तो आगे जैसे हमने एक्सरसाइज 4.2 में हमने अननोन वैल्यू के को फाइंड किया था, वैसे हम यहाँ पे ए की वैल्यू फाइंड करेंगे। ये पॉइंट इसी ग्राफ पे मतलब ये पॉइंट ये सॉल्यूशन होगा इस इक्वेशन का, ठीक है? तो यहाँ पे हम लिख रहे हैं थ्री कॉमा फोर तो इसका मीनिंग क्या हुआ? X equal to three and y equal to हो जाएगा आपका फोर, ठीक है? आपका इक्वेशन यहाँ पे ये है three y is equal to a x plus seven. ठीक है, ये आपका इक्वेशन गिवन है आपको। यहाँ पे x की वैल्यू थ्री x की वैल्यू थ्री पुट करनी है आपको और y की वैल्यू यहाँ पे फोर पुट करनी है। ठीक है तो यहाँ पे हम फोर पुट कर रहे हैं और x की वैल्यू यहाँ पे हम थ्री पुट कर रहे हैं प्लस सेवन। ठीक है, ये हो जाएगा फोर थ्री ज़ा, ये हो जाएगा आपका फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और ये हो जा रहा है थ्री ए प्लस सेवन, ये प्लस सेवन यहाँ पे होगा तो ये हो जाएगा twelve minus seven equal to three a twelve minus seven ये हो जाएगा आपका फाइव और is equal to three a. यहाँ पे हमें ए की वैल्यू फाइंड करनी है तो ये थ्री डिनोमिनेटर में चला जाएगा, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन में तो सामने जाके डिवाइड में चला जाएगा, तो ये आंसर हो रहा है फाइव डिवाइड बाई थ्री, ये आंसर आ रहा है ए का। ठीक है, तो क्वेश्चन थ्री यहाँ पे कंप्लीट हो रहा है। क्वेश्चन फोर हम देखेंगे। क्वेश्चन फोर आप यहाँ पे देखोगे, the taxi fare in the city is as follows. For the first kilometre the fare is eight rupees. ठीक है, एक सिटी है वहाँ पे टैक्सी के चार्जेस गिवन है आपको कि अगर आप एक किलोमीटर ट्रैवल कर रहे हो तो आपको एट रुपीज़ देने पड़ेंगे। And for the subsequent distance it is five rupees. एक किलोमीटर के बाद आप जितने भी किलोमीटर ट्रैवल कर रहे हो पर किलोमीटर आपको फाइव रुपीज़ देने पड़ेंगे। ठीक है, इसका मीनिंग क्या हुआ, आपने एक किलोमीटर ट्रैवल किया तो एट रुपीज़ आपको देने, उसके बाद आप एक्स्ट्रा एक किलोमीटर ट्रैवल कर रहे हो तो आपको अभी फाइव रुपीज़ देने पड़ेंगे, तो टोटल आपको eight plus five thirteen rupees देने पड़ेंगे। अगर आप एक किलोमीटर ट्रैवल कर रहे हो उसके बाद दो किलोमीटर और एक्स्ट्रा ट्रैवल कर रहे हो तो दो किलोमीटर के five plus five ten rupees और टेन प्लस पहले फर्स्ट किलोमीटर के लिए एट, मतलब टेन प्लस एटीन आपको टोटल यहाँ पे कॉस्ट होगा, ठीक है। तो इस तरह से ये पूरी सिटी का यहाँ पे टैक्सी का यहाँ पे पूरा प्लानिंग दिया हुआ है आपको। Taking the distance as x kilometre and total fare as y rupees, ठीक है। यहाँ पे आपको दो वेरिएबल गिवन है, एक्स आपको रिप्रेजेंट करना है किलोमीटर के लिए और वाई आपको रिप्रेजेंट करना है कॉस्ट फाइंड करने के लिए, ठीक है। Write a linear equation for this information and draw the graph, ठीक है। तो इस ये जो क्वेश्चन फोर है इसमें आपको इक्वेशन भी खुद बनाना है और उस इक्वेशन को सॉल्व भी करना है। सॉल्यूशन फाइंड करने के बाद दो तीन आप सॉल्यूशन फाइंड करोगे और उस सॉल्यूशन से आप फिर इसी क्वेश्चन का आप ग्राफ बनाओगे, ठीक है। तो ये पूरा एक वर्ड प्रॉब्लम हो गया जिसमें आपको सिर्फ इंफॉर्मेशन गिवन है, इस इंफॉर्मेशन में से आप पहले इक्वेशन यहाँ पे बनाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो जो गिवन है उसके बारे में हम पहले लिख देंगे। सॉल्यूशन स्टार्ट कर रहे हैं हम यहाँ पे। तो यहाँ पे टोटल डिस्टेंस हम एक्स मान रहे हैं, ठीक है। एक कोई भी एक जन जा रहा है वो एक्स किलोमीटर यहाँ पे ट्रैवल कर रहा है, तो हम यहाँ पे मान लेते हैं टोटल डिस्टेंस, ठीक है। टोटल डिस्टेंस होगा हमारा एक्स किलोमीटर और टोटल फेयर आपको यहाँ पे गिवन है, आपको मानना है यहाँ पे टोटल फेयर, ठीक है, मतलब टोटल कॉस्ट हो रहा है आपका वाई रुपीस, ठीक है। तो ये दो चीज़ आपको यहाँ पे गिवन है। तो पहली चीज़ हम यहाँ पे लिखेंगे फॉर फर्स्ट किलोमीटर, अगर आप एक किलोमीटर पहले एक किलोमीटर ट्रैवल कर रहे हो तो आपको फेयर होगा एट रुपीज़, ठीक है। ये जो जो क्वेश्चन में गिवन है वो हम थोड़ा सिंप्लीफाई करके यहाँ पे लिख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन में गिवन है अगर आप एक किलोमीटर ट्रैवल कर रहे हो तो आपको एट रुपीज़ देना है। आफ्टर फर्स्ट किलोमीटर, एक किलोमीटर ट्रैवल करने के बाद एक्स्ट्रा वन किलोमीटर के वन किलोमीटर ट्रैवल करने के बाद और एक एक्स्ट्रा अगर आप वन किलोमीटर ट्रैवल कर रहे हो तो अभी फाइव रुपीज़ लगेंगे, ठीक है। मतलब टू किलोमीटर ट्रैवल करोगे तो टेन रुपीज़ हो जाएंगे, थ्री किलोमीटर एक्स्ट्रा ट्रैवल करोगे तो five plus five plus five, तीन बार फाइव तो फिफ्टीन रुपीज़ आपको चार्ज लगेंगे, ठीक है। यहाँ पे एक और चीज़ हो रही है, अभी हम क्वेश्चन पे आएंगे। एक किलोमीटर ट्रैवल करने के बाद आपका टोटल डिस्टेंस क्या हो जाएगा, आपने पहला डिस्टेंस ट्रैवल कर लिया तो अभी आपका टोटल डिस्टेंस क्या होगा, एक्स माइनस वन किलोमीटर हो जाएगा। सिंपली एक किलोमीटर आपने ट्रैवल करके छोड़ दिया, ठीक है। उसके बाद आपको टोटल एक्स किलोमीटर जाना था लेकिन एक किलोमीटर आपने ट्रैवल कर लिया, तो अभी कितना टोटल कितना बाकी है, अभी एक्स माइनस वन बाकी होगा, अगर सिंपल लैंग्वेज में आपको समझना है कि आपको 10 किलोमीटर दूर जाना है, आप एक किलोमीटर ट्रैवल कर चुके हो तो और कितना आपको जाना है, तो आप कैसे फाइंड करोगे? Ten minus one, nine kilometre बाकी है। तो यहाँ पे हमारे पास कोई वैल्यू नहीं है, हमारे पास यहाँ पे एक्स गिवन है, टोटल एक्स है, उसमें से फ़र्स्ट किलोमीटर हमने ट्रैवल कर लिया, तो अभी कितना बच रहा है, तो ये होगा आपका एक्स माइनस वन अभी और हमें ट्रैवल करना है, ठीक है। तो इसका हमें फेयर निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो इसी इंफॉर्मेशन का हम यहाँ पे यूज़ करेंगे कि एक किलोमीटर अगर आप एक्स्ट्रा ट्रैवल कर रहे हो तो फाइव रुपीज़ आपको एक्स्ट्रा लगेंगे। अगर आप x minus one kilometre travel कर रहे हो तो उसका कितना होगा, तो ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा simply x minus one into five, ठीक है। ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो गया। तो ये फ़र्स्ट किलोमीटर के लिए सिर्फ एट रुपीज़ है और बाकी जो भी आप ट्रैवल करोगे उसका आपको फेयर निकालना है, तो आप ऐसे फेयर निकालोगे, ठीक है। अभी टोटल फेयर क्या होगा, अगर आपको टोटल फेयर निकालना है तो टोटल फेयर कैसे निकालोगे, फ़र्स्ट किलोमीटर का जो भी फेयर होगा वो, ठीक है, फ़र्स्ट किलोमीटर का fare plus after first kilometre fare, ठीक है, दोनों का हम एडिशन करेंगे तो ही हमें टोटल मिलेगा ना, क्योंकि फ़र्स्ट किलोमीटर का प्राइस अलग है और बाकी सबका प्राइस ये होने वाला है, ठीक है, x minus one into five. First kilometre का प्राइस कितना है, eight rupees plus total fare. यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, टोटल फेयर हमको क्वेश्चन में बोला है कि आपको टोटल फेयर आपको वाई लेना है, वाई रुपीज़, ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन में गिवन है टोटल फेयर आपको वाई लेना है, तो ये हो जाएगा total fare equal to y. First kilometre का फेयर है आपका एट किलो एट रुपीज़, ठीक है, ये सब अभी रुपीज़ में बात हो रही है। फ़र्स्ट किलोमीटर का है एट रुपीज़ और बाकी आप x minus one kilometre travel करोगे तो हर किलोमीटर के फाइव फाइव रुपीज़ एक्स्ट्रा होने वाले हैं, तो x minus one into five, तो ये हो जाएगा x minus one into five. इस इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे और स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करके लिख देंगे, ठीक है। ये हो जाएगा एट प्लस ये फाइव यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा फाइव एक्स माइनस फाइव, इसको आप अच्छे से लिखोगे तो ये हो जाएगा आपका y इक्वल टू, पहले हम फाइव एक्स लिखेंगे, ये एट माइनस फाइव तो ये हो जाएगा आपका थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लीनियर इक्वेशन यहाँ पे बना दिया है, ये लीनियर इक्वेशन हो जाएगा आपका, linear equation in two variable. तो इस क्वेश्चन में क्या था, पूरा क्वेश्चन में आपको सिर्फ इंफॉर्मेशन गिवन थी, इस पूरी इंफॉर्मेशन में से आपने खुद का ये यहाँ पे एक इक्वेशन बनाया है। अभी इसी इक्वेशन को आपको सॉल्व करना है और इसी का ही हमको ग्राफ बनाना है, तो वो कैसे करना है वो हम देखते हैं अभी।
ये इक्वेशन हमारा आया था लास्ट पेज में, ठीक है। अभी हमें यहाँ पे तीन सॉल्यूशन निकालने हैं, क्योंकि हमें यहाँ पे इस, इस linear equation का हमें यहाँ पे ग्राफ बनाना है। तो यहाँ पे फर्स्ट सॉल्यूशन मैं फाइंड कर रहा हूँ पहले। तो फर्स्ट सॉल्यूशन ऑलवेज हम ऐसे फाइंड करते हैं x equal to zero. यहाँ पे आप x equal to zero put करोगे तो y का आंसर हो जाएगा आपका y equal to three हो जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट सॉल्यूशन आपको मिल रहा है x zero और y का आंसर आ रहा है आपका थ्री, ठीक है। चलिए सेकंड सॉल्यूशन यहाँ पे मैं फाइंड कर रहा हूँ। जितना हो सके आपको पॉइंट के फॉर्म में सॉल्यूशन अगर आ रहा है तो उसको अवॉइड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप y zero put करोगे तो माइनस थ्री अपॉन फाइव ऐसा कुछ आएगा पॉइंट के फॉर्म में, तो वो पॉइंट के फॉर्म में आपको अवॉइड करना है। तो यहाँ पे सिंपल करने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, x equal to one put कर रहा हूँ, तो ये हो जाएगा y equal to five into one plus three, y का आंसर हो जाएगा फाइव प्लस थ्री और ये हो जाएगा y का आंसर एट। तो सेकंड सॉल्यूशन हमारा आ रहा है x की वैल्यू वन, तब y का आंसर हो रहा है एट, ठीक है। ये हो गया आपका सेकंड सॉल्यूशन। थर्ड सॉल्यूशन में हम देखेंगे x equal to हम टू पुट करेंगे अभी, ठीक है। यहाँ पे थर्ड सॉल्यूशन में x equal to हम टू पुट कर रहे हैं, ठीक है। हमारा इक्वेशन ये है फाइव एक्स प्लस थ्री, तो y का आंसर हो जाएगा five into two plus three, तो y equal to five into two ten plus three, तो y का आंसर आ रहा है यहाँ पे थर्टीन। ये हो जाएगा आपका थर्ड सॉल्यूशन, x की वैल्यू टू, तब y का आंसर आ रहा है आपका थर्टीन, ठीक है। तो ये तीनों तीनों सॉल्यूशन को हम टेबल के फॉर्म में लिख देंगे, फिर इसी टेबल की हेल्प से हम इजीली ग्राफ बना पाएंगे। तो ये x हो गया, ये y हो गया, यहाँ पे हम टेबल बना रहे हैं। फर्स्ट सॉल्यूशन है हमारा zero comma three, second solution है हमारा वन और एट, एंड लास्ट सॉल्यूशन है हमारा टू एंड थर्टीन, ठीक है। तो टेबल की हेल्प से आप फटाफट ग्राफ बना पाओगे। तो ऑलवेज जब भी आप इक्वेशन सॉल्व करो आपको ये हैबिट रखनी है कि आप टेबल बनाओ, ठीक है। तो इस टेबल की हेल्प से हम यहाँ पे इक्वेशन बनाएंगे। और एक चीज़ यहाँ पे ग्राफ में स्केल क्या लेना है, इस इक्वेशन में हमें स्केल लेना पड़ेगा। ग्राफ का जो भी स्केल होगा वो इ-, यहाँ पे, यहाँ पे भी लिख देंगे और ग्राफ में भी राइट हैंड साइड कॉर्नर में हम लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक्स एक्सिस पे क्या ले रहे हैं, एक्स एक्सिस पे हम किलोमीटर ले रहे हैं, मतलब टोटल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस जो भी होगा वो हम एक्स एक्सिस पे लेंगे और वाई एक्सिस पे हम लेंगे टोटल फेयर, ठीक है, जितना कॉस्ट आ रहा है वो हम लेंगे वाई एक्सिस पे। हमारा स्केल क्या रहेगा, स्केल हम यहाँ पे लिख रहे हैं one unit is equal to X axis के लिए क्या होगा, one unit is equal to, आप कोई भी स्केल यहाँ पे ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो एक्स की वैल्यू भी नंबर के फॉर्म में आ रही है, तो सिंपली हम यहाँ पे क्या करेंगे, one unit is equal to, ये हम एक्स एक्सिस के बारे में ले रहे हैं, one unit is equal to one kilometre और वाई एक्सिस का स्केल होगा आपका one unit is equal to one rupees, ठीक है। ये मेंशन होना कंपलसरी है स्केल के बारे में, ठीक है। जो भी आप बना रहे हो यहाँ पे दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं, ये वर्ड प्रॉब्लम में ये कंपलसरी होना चाहिए, ठीक है। तो यही चीज़ हम राइट हैंड साइड कॉर्नर में ग्राफ में लिख देंगे सबसे पहले, ठीक है। सबसे पहले ग्राफ स्टार्ट करने से पहले आपको यहाँ पे लिख देना है स्केल जो भी होगा। यहाँ पे एक्स के लिए हमने क्या माना था, one unit, one unit is equal to one kilometre और वाई के लिए हमने माना है one unit is equal to one rupees. इसका मीनिंग क्या हुआ स्केल का, कि ये जो एक एक यहाँ पे गैप दिख रहा है ये सब क्या है, वन किलोमीटर। ये एक्स एक्सिस पे जो भी होगा वो किलोमीटर रिप्रेजेंट कर रहा है और जो वाई एक्सिस पे होगा वो यहाँ पे रुपीस रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये सब वन वन जो गैप है वो वन वन किलोमीटर का है और ये सब वन वन रुपी का यहाँ पे गैप है, ठीक है। यहाँ पे एक्स एक्सिस हमारा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, टोटल डिस्टेंस कवर्ड, ठीक है। तो ये हमारा एक्स एक्सिस पे ये चीज़ एक्स एक्सिस पे ये रिप्रेजेंट कर रहा है और वाई एक्सिस हमारा रिप्रेजेंट कर रहा है टोटल फेयर, ठीक है। तो ये हमारा वाई एक्सिस पे ये चीज़ रिप्रेजेंट कर रही है। तो ये चीज़ लिखना कंपलसरी है, जब भी वर्ड प्रॉब्लम होगा स्केल लिखना है आपको, वाई एक्सिस, सॉरी यहाँ पे वाई होगा, वाई एक्सिस आपका क्या रिप्रेजेंट कर रहा है और एक्स एक्सिस आपका क्या रिप्रेजेंट करना है, क्या रिप्रेजेंट कर रहे हो वो आपको लिखना कंपलसरी है। तो यहाँ पे हम ग्राफ बनाएंगे। तो पहला यहाँ पे पॉइंट है ज़ीरो एंड थ्री, एक्स की वैल्यू ज़ीरो और वाई का आंसर है आपका थ्री, तो ये होगा ये वाला पॉइंट यहाँ पे, ठीक है। सेकंड पॉइंट क्या है, एक्स की वैल्यू वन और वाई का आंसर है आपका एट, तो ये होगा सेकंड पॉइंट। थर्ड पॉइंट है आपका टू और एक्स की वैल्यू टू और वाई का आंसर है आपका थर्टीन, तो ये होगा आपका second point, x equal to two और वाई इक्वल टू यहाँ पे थर्टीन। तो इन तीनों पॉइंट में से पास होती हुई हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे यहाँ पे। इन तीनों पॉइंट में से पास होती हुई हम यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका ग्राफ कंप्लीट यहाँ पे।
ठीक है, जो भी पॉइंट आ रहे हैं वो पॉइंट के कोऑर्डिनेट आपको लिख देने हैं। ज़ीरो कॉमा थ्री था और ये था आपका वन कॉमा एट और ये पॉइंट था आपका टू कॉमा थर्टीन। ठीक है, तो जो भी पॉइंट आ रहे हैं उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट लिख देने हैं। और हमारा ये ग्राफ का नाम क्या होगा, नाम आप कैसे फाइंड कर सकते हो, जो भी इक्वेशन होगा वही इस ग्राफ का यहाँ पे नाम हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे, ये हो जाएगा आपका y equal to five x plus three. ठीक है, तो ये हो गया ग्राफ का इक्वेशन और ये हो गया ग्राफ का सॉल्यूशन। यहाँ पे हमने कर लिया। स्केल लिखना कंपलसरी है, एक्स एक्सिस क्या है वो लिखना कंपलसरी है, और ये टोटल फेयर ये होगा आपका रुपीस के अंदर। ठीक है, ये हो गया रुपीस का सिंबल और ये टोटल डिस्टेंस हो गया आपका किलोमीटर के अंदर। ठीक है, तो ये इतनी चीज़ लिखना कंपलसरी है, ग्राफ का नाम लिखना कंपलसरी है, कौन से कौन से पॉइंट पे ये ग्राफ आ रहा है वो पॉइंट लिखना आपको कंपलसरी है। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे कंप्लीट हो रहा है एक्सरसाइज 4.3 का, और इसी के साथ हमारा ये वीडियो हम यहाँ पे ख़त्म कर रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे question number five and question number six. Thank you for watching.